नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, आज का हमारा टॉपिक है फूल गोभी के फ़ायदे और नुकसान। यह है आज का हमारा टॉपिक। फूल गोभी एक बहुत ही टेस्टी सब्जी है जो हर भारतीय रसोई में बहुत ही प्रसिद्ध है, विशेष रूप से आलू गोभी की सब्जी। फूल गोभी ब्रेसिका परिवार की सदस्य है जिसमें ब्रोकोली और पत्ता गोभी भी शामिल है। इसका नाम लैटिन कॉलिस से निकला है, जिसका मतलब है कि फूल के साथ गोभी। फूल गोभी की खेती सबसे पहले एशिया में की गई। आज दुनिया भर में फूल गोभी के शीर्ष उत्पादक है भारत, चीन, इटली, फ्रांस और संयुक्त राज्य अमेरिका इत्यादि। फूल गोभी सफ़ेद रंग के अलावा हरे, बैंगनी और ऑरेंज रंग में भी उगाई जाती है। ऑरेंज फूल गोभी बहुत ही पौष्टिक है और इसमें सफ़ेद किस्म की तुलना में विटामिन ए की बहुत अधिक मात्रा होती है। यह vitamin C, folate, vitamin K और विटामिन बी सिक्स का एक उत्कृष्ट स्रोत है। Vitamin B one, thiamine, vitamin B two, riboflavin, vitamin B three, niacin और ई अल्फा टोकोफेरॉल भी कम मात्रा में मौजूद होते हैं। इसमें कैल्शियम, मैग्नीशियम, फास्फोरस, पोटेशियम और मैंगनीज जैसे महत्वपूर्ण खनिज भी पाए जाते हैं। यह प्रोटीन का अच्छा स्रोत है और बहुत कम मात्रा में फास्फोरस, पोटेशियम और मैंगनीज जैसे महत्वपूर्ण खनिज भी इसमें पाए जाते हैं। यह प्रोटीन का अच्छा स्रोत है। बहुत कम मात्रा में वसा प्रदान करती है ये। इसमें वसा की पर्याप्त मात्रा शामिल है जो असंतृप्त वसा और अनिवार्य ओमेगा थ्री फैटी एसिड से आती है। यह आहार फाइबर भी प्रदान करता है और इसमें प्राकृतिक शर्करा की एक छोटी मात्रा होती है। इसमें विटामिन के होता है जिसमें सूजन को कम करने वाले गुण होते हैं। फूल गोभी की नियमित खपत इसमें मौजूद ग्लूकोरेफेनिन की उपस्थिति के कारण स्वस्थ रक्त परिसंचरण सुनिश्चित करती है और रक्त वाहिकाओं को बनाए रखने में मदद करती है। ग्लूकोराफेनिन आइसोथियोसाइनेट में बदल जाता है जो कि सूजन को कम करने वाली गतिविधियों को सक्रिय करने और रक्त वाहिकाओं में लिपिड के संचय को रोकने में मदद करता है। यह रक्त के अबाधित प्रवाह में सहायता करता है जो कि एथेरोस्क्लेरोसिस जैसी स्थितियों के जोखिम को कम करता है और हृदय स्वास्थ्य को बढ़ावा देता है। आइसोथियोसाइनेट इंडोल थ्री कार्बोनोल या आई थ्री सी एक सूजन को कम करने वाले घटक हैं जो आनुवंशिक स्तर पर कार्य करता है और प्रारंभिक चरण में सूजन की गतिविधियों की उत्तेजना को रोकता है। ये पाचन के लिए भी बहुत ही अच्छी होती है। यह आहार फाइबर का एक अच्छा स्रोत है जो पाचन में सहायक और शरीर से विषाक्त पदार्थों के उन्मूलन को बढ़ावा देता है। फूलगोभी में ग्लूकोसिनॉल, ग्लूकोराफेनिन और सल्फोराफेन की उपस्थिति पेट की दीवारों को बचाती है और हेलिकोबैक्टर पाइलोरी बैक्टीरिया के विकास का विरोध करने में मदद करती है। इस रक्षा तंत्र के अलावा फूल गोभी में मौजूद आहार आइसोथियोसाइनेट पेट के अल्सर और पेट के कैंसर जैसे विभिन्न पेट विकारों के जोखिम को रोकते हैं। इसके अलावा फूल गोभी के लाभ श्वसन पेप्लोटोसिस के लिए भी होता है। इसमें इंडोल थ्री कार्बोनोल शामिल है, जो पुनरावर्ती श्वसन पेप्लोटोसिस के उपचार में प्रभावी है। श्वसन पेप्लाटोस श्वसन पेप्लोटोसिस मानव पेपिलोमा विषाणु के कारण होने वाली बीमारी है, जो गला, ट्रैकिया, फेफड़े और ब्रेंची में मुखर तार को प्रभावित करती है। अध्ययनों से पता चला है कि क्रूसीफेरोउस सब्जियों की खपत जैसे कि फूलगोभी श्वसन पेप्लोटोसिस की गंभीरता को कम करने में सहायता करती है। कैंसर के उपचार के लिए फूलगोभी है बहुत ही लाभकारी। फूलगोभी में ग्लूकोसाइनोलेट्स शामिल हैं, जो स्वस्थ यौगिक जैसे सुल्फोराफेल और इसोथियोसाइनेट्स प्रदान करते हैं, जिन्हें इंडोल थ्री कार्बोनोल कहा जाता है। अध्ययनों से पता चला है कि इन यौगिकों में कैमोप्रिस्टिव और एंटी एस्ट्रोजन प्रभाव होते हैं, जो कैंसर कोशिकाओं के विकास में बाधा डालते हैं। अनुसंधान ने इस तथ्य के लिए समर्थन सबूत उपलब्ध कराए हैं कि ब्रेसिका की सब्जियों जैसे कि फूल गोभी की खपत फेफड़े के कैंसर, मूत्राशय के cancer, breast cancer, prostate cancer, डिम्ब ग्रंथि के कैंसर और ग्रीवा कैंसर जैसे विभिन्न प्रकार के कैंसर के जोखिम को कम करने में सहायता करती है। फूल गोभी का सेवन हड्डियों के विकास के लिए। जी हाँ, फूल गोभी में विटामिन सी होता है, जो कोलेजन के उत्पादन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, जो सूजन से होने वाली क्षति से जोड़ों और हड्डियों की सुरक्षा करता है। इसके अलावा इसमें विटामिन के होता है, जो पुरुषों और महिलाओं दोनों में हड्डियों की हानि को रोकने में मदद करता है। इसके अलावा फूल गोभी खाने के फायदे रखेंगे आपको आपके कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल। जी हाँ, इसमें मौजूद ग्लाइकोराफेनिन और सल्फोराफेन की एंटीऑक्सीडेंट और एंटी इन्फ्लेमेटरी गुणों में एलडीएल के स्तर और कुल कोलेस्ट्रॉल के स्तर के साथ ऑक्सीडेटिव तनाव को कम करने में सहायता करते हैं। यह एचडीएल कोलेस्ट्रॉल की उत्तेजना को बढ़ावा देता है और रक्तचाप को कम करता है। इसके अतिरिक्त फूलगोभी में फाइबर और ओमेगा थ्री फैटी एसिड भी खराब कोलेस्ट्रॉल को कम करने में सहायता करता है और धमनियों को सख्त होने से रोकता है। फूलगोभी के गुण आपकी प्रतिरक्षा प्रणाली को भी मजबूत बनाते हैं। फूलगोभी एंटीऑक्सीडेंट और प्रतिरक्षा मजबूत पोषक तत्वों में समृद्ध है। अन्य स्वस्थ घटकों के साथ इसमें विटामिन सी की मौजूदगी विभिन्न प्रकार के संक्रमणों को रोकने में मदद करती है। वजन कम करने में सहायक है फूलगोभी। जी हाँ, फूलगोभी में स्वास्थ्य घटक होते हैं जैसे कि इंडोल्स जिसमें एंटी ओबेसिटी वाले प्रभाव होते हैं। अध्ययनों ने इस तथ्य का समर्थन किया है कि फूल गोभी की खपत शरीर में विभिन्न सूजन और चयापचय संबंधी विकारों को रोकने में फायदेमंद है। यह वसा जलने वाले उष्मा जनन उत्तेजना में भी मदद करती है और मोटापा को रोकती है। फूल गोभी के फायदे हैं गर्भावस्था में बेहद लाभकारी। आवश्यक फोलेट की उपस्थिति के कारण आहार में फूल गोभी को शामिल करना गर्भावस्था के दौरान फायदेमंद होता है, जो कि शिशु के स्वस्थ तंत्रिका विकास में मदद करता है। इसमें फाइबर सहित अन्य आवश्यक विटामिन और खनिज भी हैं, जो समग्र स्वास्थ्य को बढ़ावा देते हैं। मस्तिष्क स्वास्थ्य के लिए करें फूल गोभी का उपयोग। इसमें कोलिन और फास्फोरस होते हैं, जो कोशिका झिल्ली की रिपेयर में प्रभावी है। तंत्रिका संकेतों को प्रेषित करने के लिए मस्तिष्क और तंत्रिका तंत्र के कुशल कामकाज के लिए आवश्यक है। इसके अलावा फूल गोभी में पोटेशियम और विटामिन बी सिक्स की उपस्थिति मस्तिष्क स्वास्थ्य को बनाए रखने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं और न्यूरोट्रांसमीटर सहित कई आवश्यक नर्वस तंत्रिका में उचित संचार को बढ़ावा देने के लिए डोपामाइन और नोरेपेनेफ्रिन भी शामिल हैं। मधुमेह रोगियों के लिए फूल गोभी है बहुत ही अच्छी। फूल गोभी का नियमित सेवन विटामिन सी और पोटेशियम की मौजूदगी के कारण मधुमेह के खतरे को कम करने में मदद करता है। फूल गोभी में पोटेशियम सामग्री ग्लूकोज चयापचय को नियमित करने में मदद करती है। यह शरीर में रक्त शर्करा के बढ़े हुए स्तर के खिलाफ कार्रवाई करने के लिए इंसुलिन हार्मोन को स्रावित करने के लिए अग्नाशय द्वारा उपयोग की जाती है। शरीर में पोटेशियम का निम्न स्तर रक्त ग्लूकोज के स्तर को बढ़ा सकता है और मधुमेह के लिए एक बड़ा खतरा पैदा कर सकता है। इसके अलावा अध्ययन ने समर्थन किया है कि फूल गोभी में मौजूद विटामिन बी सिक्स भी गर्भकालीन मधुमेह के रोगियों में ग्लूकोज की सहनशीलता को बढ़ाने में प्रभावी है। इसके अलावा फूल गोभी का इस्तेमाल करेगा कोलाइटिस के लिए आप करके लाभ उठा सकते हैं। अध्ययनों अध्ययनों से सुझाव दिया जाता है कि फूल गोभी के अर्क का अल्सरेटिव कोलाइटिस के लक्षणों पर सूजन को कम करने वाला प्रभाव पड़ता है। इसमें मौजूद फेनिलिथीन आइसोथियोसाइनेट सुरक्षात्मक प्रभाव के लिए जिम्मेदार ठहराया जा सकता है, जो बृहदांत्र के ऊतकों और कोलन एपिथेलियम में हुई क्षति पर एक बहुत ही अच्छा प्रभाव डालता है। कॉलीफ्लावर फॉर अल्जाइमर। फूल गोभी में मौजूद सल्फोराफेन और फूल गोभी में मौजूद सल्फोराफेन और इंडोल्स ने न्यूरोडिजेनरेटिव रोगों की प्रगति को कम करने में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। वे विषाक्तता एंजाइम को सक्रिय करते हैं, जो ग्लूटाथियोन के स्तर को ऊपर उठाते हैं और अल्जाइमर और पार्किंसंस रोगों में सूजन और ऑक्सीडेटिव तनाव के कारण होने वाली न्यूरॉनल चोटों के उपचार में मदद करते हैं। फूल गोभी के कुछ एक अन्य फायदों को जानते हैं, आइए। अनुसंधान से पता चलता है कि सफ़ेद फल और सब्जियां जैसे फूल गोभी स्ट्रोक के जोखिम को कम करने में मदद करती है। एलिकिन यौगिक की उपस्थिति के कारण जो लीवर और रक्त की सफ़ाई में भी सहायता करता है। यह विटामिन सी और एंटीऑक्सीडेंट्स में समृद्ध है, इसीलिए यह उम्र से संबंधित मैक्युलर डिजेनरेशन एएमडी के खतरे को कम करने में भी प्रभावी हो सकता है, जो विशेष रूप से बुज़ुर्गों में अंधेपन तक पहुँचा सकता है। फूल गोभी में मौजूद सल्फोराफेन ऑक्सीडेटिव तनाव से होने वाले नुकसान से रेटिना के ऊतकों की सुरक्षा करते हैं और इसके अलावा दृष्टि हानि और मोतियाबिंद जैसे विभिन्न आँखों की बीमारियों से बचाता है। शोध अध्ययनों से पता चला है कि फूलगोभी में मौजूद सल्फोराफेन अल्ट्रावायलेट रेडिएशन की वजह से क्षतिग्रस्त त्वचा की रक्षा करने में प्रभावी है। सुल्फोराफेन की सुरक्षात्मक कार्रवाई ने शरीर को सूजन, त्वचा के कैंसर और सेलुलर क्षति के खिलाफ बचाव किया है। इसमें पोटेशियम है जो शरीर में प्रमुख इलेक्ट्रोलाइट्स में से एक है। पोटेशियम सामग्री शरीर में इलेक्ट्रोलाइट संतुलन को बनाए रखने में मदद करता है, जो तंत्रिका आवेगों और मांसपेशियों के संकुचन के प्रसारण में तंत्रिका तंत्र के कामकाज के लिए आवश्यक है। फूल गोभी के अब नुकसानों के बारे में जान लेते हैं। फूल गोभी विटामिन के में समृद्ध है, जो सामान्य रक्त के थक्के के लिए शरीर द्वारा उपयोग किया जाता है। यह वाटरफेरिन और कुडमिन जैसे थक्का रोधी की प्रभावशीलता को कम कर सकता है। यदि थक्का रोधी ड्रग ले रहे हों तो विटामिन के में समृद्ध खाद्य पदार्थों के सेवन से पहले डॉक्टर से बात करें। फूलगोभी में कई जटिल कार्बोहाइड्रेट होते हैं जो पूरी तरह से पाचन तंत्र में टूट नहीं पाते हैं। ये कार्बोहाइड्रेट आंत्र बैक्टीरिया द्वारा पाले जाते हैं। कभी-कभी यह सूजन और हाइड्रोजन और कार्बन डाइऑक्साइड जैसे सुगंधित गैसों की रिहाई का कारण बन सकते हैं। फूल गोभी में प्यूरीन होता है, जो अधिक सेवन के दौरान विभिन्न स्वास्थ्य संबंधी चिंताओं का कारण बन सकता है। प्यूरीन यूरिक एसिड बनाने के लिए टूट जाते हैं और शरीर में प्यूरीन युक्त खाद्य पदार्थों का अत्यधिक सेवन करने से शरीर में यूरिक एसिड का निर्माण हो सकता है। यह आगे यूरिन एसिड से संबंधित समस्याओं जैसे कि किडनी स्टोन और गाउट के लिए रास्ता तैयार कर सकता है। ऐसे जटिलताओं वाले लोगों के लिए यह सलाह दी जाती है कि वे फूल गोभी की मात्रा को सीमित रखें। कुछ लोगों को फूल गोभी के सेवन से एलर्जी हो सकती है, इसलिए वो भी इसका ख्याल रखें। तो दोस्तों, ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए फूल गोभी के फ़ायदों और नुकसान से जुड़ी हुई। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।